हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to your very own Patel's kitchen. आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी quinoa pulao की रेसिपी। तो फ्रेंड्स, ये बहुत इजी एंड सिंपल है। तो यहाँ पर मैंने एक कप quinoa ले लिया है और इसके अंदर मैंने पानी ऐड कर दिया और मैं उसको ऐसे अच्छे से वॉश कर लूँगी। इसी तरह से हाथों से मसल कर इसे वॉश करना है, क्योंकि उसके ऊपर एक लेयर होता है, उसका टेस्ट अजीब सा होता है। तो इस तरीके से वॉश करेंगे ना तो वो उसका टेस्ट चला जाएगा और अच्छे से क्लीन हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने इसके बाद वॉश करने के बाद इसके अंदर पानी ऐड करके रख दिया है। और अब मैं क्या करूँगी कि पुलाव बनाने के लिए पैन में ऑयल ले लूँगी दो टेबलस्पून और उसके अंदर ज़ीरा ऐड कर दूँगी। ज़ीरा जब अच्छे से क्रैकल हो जाए, उसके अंदर से अच्छी सी खुशबू आ जाए, तो मैं इसके अंदर ऐड करूँगी प्याज और अदरक और लहसुन जो मैंने चॉप करके रखा हुआ है। तो फ्रेंड्स, ये एक वेट लॉस रेसिपी है, तो आप सेम रेसिपी दलिया के साथ भी बना सकते हो। तो quinoa आपको ऑनलाइन मिल जाएगा या फिर कोई सुपरमार्केट में भी मिल जाएगा या फिर कोई अच्छी ग्रोसरी शॉप में भी मिल जाएगा। तो बस यहाँ पर प्याज थोड़ा सौटे हो जाता है तो मैं इसके अंदर अदरक और लहसुन ऐड कर दूँगी और मिर्ची जो मैंने चॉप करके रखी हुई है। ये बहुत सिंपल रेसिपी है। तो जब आप वज़न कम करना चाहते हो या फिर आप राइस को स्किप करना चाहते हो तो ये रेसिपी ट्राई कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें अच्छे से सौटे हो जाती है तो मैं इसके अंदर टमाटर ऐड कर दूँगी और उसको भून लूँगी और थोड़ी देर के बाद मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी मसाले। नमक एक टीस्पून ऐड करूँगी, हल्दी powder half teaspoon, coriander powder एक टीस्पून ऐड करूँगी और रेड चिली पाउडर एक टीस्पून, गरम मसाला पाउडर हाफ टी स्पून ऐड कर दूँगी और इसको अच्छे से भून लूँगी। बाद में मैं इसके अंदर वेजिटेबल्स ऐड कर दूँगी। तो मैं यहाँ पर गाजर और मटर ही ऐड करूँगी। आप अपनी चॉइस की कोई भी वेजिस ले सकते हो, आप सोया चंक्स भी ऐड कर सकते हो, आप पनीर भी ऐड कर सकते हो, जो आपकी चॉइस हो उस तरीके से आप यूज़ कर सकते हो वेजिस इसके अंदर। और मैं क्या करूँगी कि इसके अंदर थोड़ा सा पानी ऐड कर दूँगी और इसे कवर करके कुक होने के लिए छोड़ दूँगी दो से तीन मिनट के लिए, क्योंकि ये गाजर और मटर अच्छे से कुक हो जाए। फ्रेंड्स, रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ये रेसिपी शेयर ज़रूर करना। और अगर आपको quinoa नहीं मिल रहा है तो आप इसको दलिया के साथ भी ये रेसिपी ट्राई कर सकते हो, बहुत अच्छी बनती है। आप लोग ज़रूर ट्राई करना, मुझे कमेंट करके बताना कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। तो बस ये देखो गाजर और मटर अच्छे से हो गए हैं। तो मैं क्या करूँगी कि इसके अंदर वॉश किया हुआ quinoa ऐड कर दूँगी, ये देखो, और उसको अच्छे से मिला लूँगी और इसके अंदर पानी ऐड कर दूँगी one and one fourth cup, एक और एक चौथाई कप पानी ऐड कर दूँगी और उसको क्या करूँगी कि कवर करके छोड़ दूँगी कुक होने के लिए।
तो पहले पाँच मिनट के लिए इसे हाई फ्लेम पर रखूँगी और बाद में लो फ्लेम पर रख दूँगी बारह से पंद्रह मिनट के लिए और ये अच्छे से हो जाएगा। तो मैं आपको दिखाऊँगी। फ्रेंड्स, ये बहुत टेस्टी लगता है। उसको आप रायते के साथ या फिर सूप के साथ सर्व करते हो तो बहुत टेस्टी लगता है। तो फ्रेंड्स, ये quinoa के बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स है। इसे खाने के बाद आपको जल्दी भूख भी नहीं लगती आप अगर डाइट कर रहे हो। और ये जो क्वांटिटी मैंने बनाई इसमें से दो लोग आराम से खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं प्रोफेशनल डाइटिशियन तो नहीं हूँ, लेकिन ये मेरे हस्बैंड थोड़े हेल्थ कॉन्शियस हुए हैं, इसकी वजह से मैं ऐसी डाइट रेसिपीज़ बनाती हूँ। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो कमेंट में बताना, मैं और भी रेसिपीज़ शेयर करूँगी। और मैंने इसको टोमेटो बेसिल सूप और खीरे के रायते के साथ सर्व किया और क्रूटॉन्स भी बेक किए हुए हैं। तो फ्रेंड्स, दुआओं में ज़रूर याद रखना। That's it for today. Thank you. अल्लाह हाफिज़।